नमस्कार, मैं बाबा अनिल। आज आपको मैं जो लिए चलता हूँ ना, एक ऐसे किले की ओर जो कि मध्य प्रदेश में जिसको कहते हैं सबलगढ़। सबल मतलब अंग्रेजी में होता है स्ट्रॉन्ग और गढ़ मतलब होता है फोर्ट, मतलब बहुत ही बलवान किला सबलगढ़। ये बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। इसके अंदर बहुत सारे जो है और भी सब महल वगैरह हैं। वहाँ एक ऐसा किला जो दिन में टूरिस्टों से तो भरपूर रहता है, लेकिन रात होते ही वहाँ पर भयानक रूप से चीखने चिल्लाने की आवाज़, लड़ाई, फौजों के लड़ने की आवाज़ और जो है क्या कहते हैं सिसकियाँ, रोने की आवाज़, ऐसे सब गूंजती रहती। सबसे विचित्र बात है कि किले के अंदर एक जगह है जहाँ पर से पत्थर में से खून निकलता है। ये आ, मतलब आज 1600 से लेके आज तक लगातार ये खून उस पत्थर से निकलता है। तो वो भी रात में आप देख सकते हैं जाके। तो कुछ दिन पहले मैंने देखा था, एक न्यूज़ एटीन है, आधी हकीकत आधा फसाना, तो उसमें भी दिखाया था उन्होंने। आप चाहें तो देख सकते हैं, वो दिन का है तो दिन में आप पूरा विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो जो है मैं तो इसको बहुत पहले गया हुआ था, मतलब एक कोरोना काल से भी पहले मध्य प्रदेश घूमने के लिए गया था, तो मुझको पता चला कि एक ऐसा किला जिसमें से पत्थर में से खून निकलता है, तो मैंने कहा देखा जाए। उसी किले के बारे में मैं आपको बतला रहा हूँ। ये जो है सोल सोलहवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी में हिल फोर्ट, जिसको क्या कहते हैं सबलगढ़ मध्य प्रदेश में, वहाँ बनवाया गया था। ये जो है एक बहुत बड़े पत्थर पर बनवाया गया है और ये सबलगढ़ के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में है। नॉर्थ ईस्टर्न मतलब उत्तर और पश्चिम के एरिया में बना हुआ है। और ये जो आजकल भैया वहाँ पर फेमस इसलिए कि चारों तरफ जंगल है तो हंटिंग के लिए फेमस है, और सबसे बड़ी भाई पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ के लिए फेमस है। बहुत से लोग वहाँ जाते हैं, बहुत देखते हैं, बहुत से बड़े-बड़े टीवी वाले गए हैं वहाँ पर, उन्होंने शूटिंग वगैरह की है। तो जो है ये किला जो है मतलब एक डिफेंसिव, एक मतलब आक्रमणकारियों से बचाने के लिए इस तरीके से बनवाया गया था, स्ट्रक्चर बनाया पूरा है, जो कि उसके अंदर एक मेन बिल्डिंग के अलावा बहुत बहुत सारी बिल्डिंगें हैं वहाँ पर उसमें। ये जो है आपको बताऊँ कि 16 डिग्री 14 28 8 ये नॉर्थ में है और सतहत्तर चौबीस बीस दो ईस्ट में है। ये किंग्स ऑफ करौली, करौली एक छोटी सी एक तब तो स्टेट थी, राजस्थान का स्टेट था, अब एक तहसील हो गई है। तो करौली के राजा ने इसे बनाया था। तो अब आप समझे कि मैं किसे, मैं सबलगढ़ किले की बात कर रहा हूँ, जो कि अपने, जो कि रात होते ही पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ के लिए बहुत फेमस हो चुका है। सबसे बड़ी बात, वहाँ पर पूरे किले के अंदर एक ऐसी जगह है जहाँ पर से एक छोटे से जो है ईंट से खून निकलता दिखलाई पड़ता है, वो भी आज से नहीं, जब से बना है तब से। तो ये जो है इन्होंने इस सबलगढ़ किले ने बहुत सारी लड़ाइयाँ, तो जो है करौली स्टेट जो है राजस्थान का था, अब तो तहसील हो गया। तो उसमें एक, उसमें किला भी है और साथ में एक बहुत बड़ा सा तालाब भी है। सत्रह सौ पचानवे में लखवा दादा ने उस पर अटैक किया सबलगढ़ पर, समझ गए, लखवा दादा सत्रह सौ पचानवे में लखवा दादा ने अटैक किया सबलगढ़ पर, और जो है और उसको अपने में मिला लिया। तो जब विजय 1800 में विजयपुर में अंबाजी इंगले ने, जो दौलत राम सिंधिया ने अंबाजी को पकड़ लिया, अंबाजी इंगले ने उसको जो है ले लिया था। तो लेकिन दौलत राम सिंधिया ने अंबाजी को पकड़ लिया और उनसे सबलगढ़ मांगा, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उसके बाद थोड़े दिनों, थोड़े महीनों, साल ठीक से मालूम नहीं, तो वो जो उन्होंने राजा करौली को थोड़ी सी जगह उसमें से दे दी राजा करौली को, लेकिन सिंधिया के फोर्स ने फिर से उस पर कब्जा कर लिया। 1805 में दौलत राम सिंधिया और जसवंत राव होलकर ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की और सोल संधि की। इसके पहले से बताऊँ कि सोलहवीं शताब्दी में सिकंदर लोधी ने फौज भेजकर उस पर कब्जा कर लिया था।
सोलहवीं शताब्दी में। अकबर बादशाह ने भी उसे जीत लिया था। जब वो असीरगढ़ के किले को, जब उन्होंने असीरगढ़ के किले पर कब्जा किया था तो उसे कब्जा कर लिया था, जीत लिया था। लेकिन मराठा, मराठा सैनिकों ने, मराठा सैनिकों ने फिर से उसे अपने कब्जे में ले लिया और राजा करौली को सौंप दिया। सत्रह सौ पचानवे में किला खांडेराव, खांडेराव ने जीता और एक महल बनवाया उसमें। सत्रह सौ पचानवे में खांडेराव ने जीता और एक महल बनवाया और सबलगढ़ किले के अंदर ही एक महल बनवाया। उसके अंदर लॉर्ड बालाजी जो है उसमें रहते थे। दौलत राम सिंधिया ने सत्रह सौ चौंसठ से अठारह सौ सैंतीस तक उसमें रहे हैं। और ब्रिटिश सरकार ने 1804 में फिर उस पर कब्जा कर लिया। किले के चारों ओर जो है 1809 तक सिंधिया का राज, राज ही रहा। तो ये जो है करौली के राजा ने बनवाया था, राजस्थान में ये है सबलगढ़ किला करौली के राजा ने बनवाया था। और उस पर जो है सोलहवीं शताब्दी में सिकंदर लोधी ने किया। फिर अकबर महान ने भी उसको जो है क्या कहते हैं उस पर आक्रमण किया और जीता। जब असीरगढ़ किले पर कब्जा कर लिया था तब उन्होंने जीता। उसके बाद जो है क्या कहते हैं फिर जो है करौली राजा को मिला। फिर उस पर जो है क्या कहते हैं फिर वो हुआ तो उन्होंने करौली राजा ने जसवंत राव होलकर के साथ मिलके ईस्ट इंडिया कंपनी को उसे जो है करौली राजा ने 1805 में दौलत राम सिंधिया और जसवंत राव होलकर ने उसे ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया था। समझे ना? तो इस तरह से ये बहुत ही जो है कभी इसने कब्जा किया कभी उसने कब्जा किया। इसकी हिस्ट्री बहुत ही भयानक रक्तपात के साथ ही है। कहा जाता है कि उसमें से ही किसी जो आखिरी किंग बनने वाला था तो उसके जो है दुश्मनों ने जब आक्रमण किया तो पकड़ लिया। उस मतलब यंग लड़का था और उसका सर पटक पटक के जो है उसको मार दिया। तब से वो उसकी आत्मा वहीं घूमती रहती और जिस पत्थर पे उन्होंने उसका सर पटक पटक के मार डाला था उस पत्थर से खून निकलता है। ये उसके तो सबलगढ़ का किला ये राजस्थान का एक बहुत ही मनोरम जगह है, जंगलों से भी घिरा है, बहुत बड़ा है और जो है उसमें चारों तरफ मतलब ये जो है आक्रमणकारियों के बचने के लिए जैसे बनाया गया था, इस तरह से बहुत भव्यता से बनाया गया और आज तक वो खराब है। अब उस पर जो है शासन जो है पुरातत्व विभाग का है, अब वही देख रेख करती है और उसमें एक केयर टेकर भी है जो कि भैया बहुत ही दबंग किस्म का है। वो ना देखता आओ ना देखता ताओ और भगा देता है सब, मतलब शाम होते ही सबको भगा के वो कर देता है। तो इस तरह के कर्मचारी होने भी चाहिए जैसे कि क्या कहते हैं जो है वहाँ पर सफाई व्यवस्था रहे, कोई दुरुपयोग ना कर सके इस तरह से। तो आज जो मैं आपको कहानी बताने जा रहा हूँ वो मैं, मैं, मैं गया था और किस तरह से गया था, मैं बहुत ही चतुराई से वहाँ जाके इतने बड़े किले में चुपचाप छिप गया था। मेरे साथ खाने पीने का सामान भी था, टॉर्च भी था, एक बहुत मतलब भयानक टॉर्च था जिसकी रोशनी बहुत तेज़ होती थी, और जो है कुछ चाकू था, बड़ा सा चाकू भी था जैसे, और एक डंडा टाइप का रख लिया था, लोहे का रॉड जैसा था, वो लोहे का रॉड ही था। इनको सबको लेकर झोले में सामान लेके, हाँ मैं भैया ना कैमरा ले जा पाया ना मेरे पास सिर्फ स्मार्टफोन था, लेकिन मैं, मैं लाइट जलाता और केयर टेकर यदि आ जाता मार मार के बुरकुस निकाल, हो सकता पुलिस को सौंप देता। मैं सबलगढ़ के किले के अंदर इस समय रात के नौ बज रहे हैं, चारों तरफ भयानक भयानक आवाज़ें आ रही हैं जंगली जानवरों की, पेड़ पर बैठे हुए उल्लू चीख चिल्ला रहे हैं, चारों तरफ से घना जंगल और मतलब सबलगढ़ का किला, डर लगता है इतने बड़े किले में कोई जानवर भी छुप के बैठा हो सकता है। और चमगादड़ तो पूछे ना, चमगादड़ ने तो मेरी जीना दूभर कर दिया। जहाँ बैठा था मेरे चेहरे पर आके टकराते थे, जरा सा लाइट चलाता था अब वो तुरंत आ जाते थे। अब बदबू के मारे तो जान निकल गई। इतने बड़े किले को कौन सफाई करेगा, कौन कैसा करेगा, लेकिन केयर टेकर है, खैर उसने संभाल के रखा, उसको बहुत बहुत धन्यवाद। रात के नौ बजे थे, चारों तरफ गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। और आपको बताऊं कि उसकी एक तरफ शायद चंबल नदी बहती है और दूसरी तरफ जो है एक नाला है सबलगढ़ के किले। तो पानी की आवाज़ तो मुझको लग रही थी, अब वो कहाँ से आ रही थी मालूम नहीं। मैं तो किले के अंदर दुबक के एक जगह चुपचाप सन्नाटे में बैठा था। मुझको देखना था, एक तो खून निकलता हुआ देखना था, दूसरा वो।
धीरे धीरे करके कुछ खा पी के मैंने थोड़ा सा आराम किया। रात के करीब बारह बजे थे। भयानक सन्नाटा चारों तरफ छा गया। कोई भी दूर दूर तक कोई भी आवाज़ नहीं, सिर्फ जंगलों में जो रात में निकलने वाले चिड़िया या जानवर होते हैं उनकी आवाज़ें आ रही थी और कुछ नहीं। मैं धीरे धीरे चलता हुआ, दिन में मैंने देख लिया था कहाँ से खून निकलता है, लेकिन उस समय मुझको सिर्फ पत्थर पर लालिमा ही दिखाई पड़ी थी और कुछ नहीं। तभी जो है करीब थोड़ी ही देर बाद, कम से कम एक सवा एक बजे, मुझको ऐसा लगा कि जैसे घोड़े दौड़ रहे हो, चीख पुकार मची हो और जो है तलवारों की खनखनाहट और कभी-कभी बीच में टोपी की गर्जना, बंदूकों की धाएं धाएं, ये सब सुनाई पड़ने लगी। तो मैं तो मैं तो जानता था कि ये हो सकता है हेलुसिनेशन हो, मतलब मैंने जो सब पढ़ा है वो किया है, इतना रिसर्च किया है सबलगढ़ किले का, हो सकता है मेरे दिमाग में छाया हो, वो कृत्रिम रूप से दिमाग जो है वैसे ही वातावरण पेश कर रहा हो। तो मैं डरा नहीं, मैं तो सिर्फ खून बहते हुए देखना चाहता था। ये करते करते भयानक चीख आसपास गूंजने लगी। रात के करीब सवा दो बजे बहुत जोर से चीख की आवाज़ सुनाई पड़ी, जैसे लगता है कि किसी को उठा उठा के पत्थर पर मारा जा रहा हो। अब वो छटपटा रहा हो, वो सारी छटपटाहट चीखें मेरे कान में गूंजने लगी। धीरे धीरे करके वो चीख भी शांत हो गई। करीब पौने तीन तीन बज रहे थे रात के, और मैं तो डर के मारे मैं होता। मेरे पास जो टॉर्च थी, मैं ठीक धीरे धीरे रेंगता रेंगता वो करते कि किसी तरह से टॉर्च की रोशनी बाहर ना जाए, उस पत्थर के पास पहुंचा। करीब पंद्रह मिनट बीत गए, मुझको तो कुछ भी नहीं दिखाई पड़ा। फिर अचानक एक जोर से जो है क्या कहते हैं चमगादड़ मेरे सर पर से टकराया और मैं चौंका, और चमगादड़ जो है करीब करीब चिपक ही गया था लगता है मेरे से। तो मैंने उसको झटके में फेंका और जो है वहाँ पर जो है मैं जो पानी लाया था, जो यहाँ पर उसके पंजे से चपका पड़ा था मेरे, तो मेरे गाल पे जलन जैसी हो रही थी, पता नहीं उसने पेशाब कर दिया था क्या कर दिया था। तो मैं उसको पानी से मुंह धोया, इसी में मुझको दस मिनट लग गए। मैंने पलट के देखा तो सचमुच ऐसा उसमें से ईंटों के दरार में से खून जैसा कुछ बह रहा था, लाल लाल रंग का। मैंने उसको लेके वो किया। अब चूँकि मेरे पास कोई ऐसा साधन नहीं था कि उसको मैं ले लेता और अपने यहाँ आके टेस्ट करता कि खून है कि क्या है, तो मैंने ये देखा कि लाल लाल है। बस मुझको यही देखना था, क्योंकि ये सदियों से प्रचलित था कि यहाँ से पत्थर से खून निकलता है और यहाँ विभिन्न तरह के आवाज़, वो सब मैंने अनुभव किया। अब रात के चार बज रहे थे। मैंने कहा चुपचाप निकल जाए, जिस तरफ से आए हैं उसी तरफ से। मैं भी या किसी तरह से फांदते उचकते फांदते करके मैं बाहर आया। नमस्कार, जय हिंद। कैसी लगी मेरी कहानी? बहुत पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स ज़रूर लिख दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।